बैकडेट मतलब बैकडेट इलीगल, पूरी तरह से 100% इलीगल। इसको आप लीगल की संज्ञा बिल्कुल नहीं दे सकते हैं, लीगल का प्रमाण इसे बिल्कुल नहीं दे सकते हैं। दोस्तों, एक हमारे सब्सक्राइबर ने हमें Whatsapp किया और हमसे क्वेश्चन पूछा कि सर ये लगातार इतनी सारी यूनिवर्सिटीज़ आती जा रही हैं, बैकडेट की आप अक्सर वीडियोस बनाते हो, अक्सर हम भी सुनने को मिलता है, ईजिली कंसल्टेंट्स हमें ऑफर कर देते हैं कोई ना कोई यूनिवर्सिटी, तो ये यूनिवर्सिटीज़ बैकडेट करती ही क्यों है? ऐसा है क्या? क्या ऐसा कोई नियम है? यहाँ तक कि मुझे तो एक हमारे सब्सक्राइबर ने एक स्क्रीनशॉट तक भेज दिया गूगल करके, जहां पर लिखा हुआ था कि वन ईयर में तीन साल की डिग्री करना वैलिड है, मतलब कि बैकडेट जो डिग्री है वो लीगल है। यहाँ तक का उन्होंने मुझे स्क्रीनशॉट शेयर किया। उसके बारे में कई सारे डाउट्स हैं आपके दिल में भी कि हमें Back Date Degree करनी चाहिए कि नहीं, Back Date Degree होती क्या है, किस तरह ये काम में आती है, गूगल पर डाला है तो क्या वो गलत तरीके से डाला है, उसका समझाने का मतलब क्या है, ये क्या है एग्जैक्टली Back Date Degree, उसके बारे में थोड़ा डिस्कस करूंगा आज अपनी इसमें वीडियो में और काफी कुछ बताऊंगा उसके बारे में। दोस्तों बने रहिए हमारी इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है UNIVERSITY INDIA। मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। जैसा आप सभी जानते हैं, हम देश विदेश की यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, उनके कोर्सेज को एक्सप्लोर एंड रिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं। दोस्तों, कई सारे अलग-अलग तरह के क्वेश्चंस हालांकि आप हमसे पूछते हो, कई क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनका कि हम ऑन कैमरा आकर जवाब नहीं दे सकते, कई सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनके बारे में कि आपको पता है, बस थोड़ा सा आपको रेक्टिफाई करने की जरूरत है। दोस्तों, होता क्या है हकीकत में कि बैकडेट की हम जहां तक बात करें, बैकडेट मतलब बैकडेट इलीगल, पूरी तरह से 100% इलीगल। इसको आप लीगल की संज्ञा बिल्कुल नहीं दे सकते हैं, लीगल का प्रमाण इसे बिल्कुल नहीं दे सकते हैं। दोस्तों, आप में से जो भी कोई नए हैं, आए हैं पहली बार हमारे इस चैनल पर, पहली बार देख रहे हैं हमारी इस वीडियो को, मैं आपको बता दूं हम इसी तरह की Educational Videos लेकर आपके लिए आते हैं, आपको अवेयर करते हैं और हम जो फाइट करते हैं स्टूडेंट्स के फेवर में या कंसल्टेंट्स के फेवर में, आपको कोई भी किसी भी तरह की समस्या है, प्रॉब्लम है, यूनिवर्सिटी परेशान करे या कॉलेज परेशान करे, आप हमसे कॉन्टेक्ट जरूर करें। अगर प्रॉब्लम जेन्युइन होगी, बड़ी होगी, आपके साथ चलेंगे आपके कॉलेज और यूनिवर्सिटी तक, जो प्रॉब्लम होगी उसका सॉल्यूशन जरूर करवा कर देंगे। या फिर छोटी मोटी चीजों के लिए आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं, जिसका हम आपको मैसेज से ही सॉल्यूशन देंगे, उसको फॉलो करेंगे तो आप अपनी प्रॉब्लम से जरूर निकल सकते हैं। एक हमारे सब्सक्राइबर ने हमें एक स्क्रीनशॉट डाला कि सर आप इसको देखिए, यहां पर लिखा हुआ है कि एक साल में अपनी आप ग्रेजुएशन कर सकते हैं और ये लीगल है। दोस्तों वो इलीगल है। वो बोलना क्या चाहता है आपको, वहां पर भी थोड़ी सी करेक्शन है। करेक्शन क्या है, होता है क्रेडिट ट्रांसफर। क्रेडिट ट्रांसफर का मतलब है कि 50% तक आप क्रेडिट ट्रांसफर ले सकते हो, आप 70% 80% क्रेडिट ट्रांसफर नहीं ले सकते हो। मतलब कि तीन साल का कोर्स है तो एक साल आपका क्रेडिट ट्रांसफर हो सकता है, मतलब कि एक साल पास माना जाएगा, सेकंड ईयर में एडमिशन ले लोगे। आप दो साल कहीं से पास करके आ रहे हो, थर्ड ईयर में सीधा एडमिशन ले रहे हो, वो कैसे ले रहे हो, वो तो आप यूजीसी को एक लेटर लिखो, यूजीसी वाले आपको रिप्लाई करेंगे कि ऐसा कैसे पॉसिबल है, हालांकि ऐसे पॉसिबल नहीं है। और दोस्तों बात आए कि ऐसी लगातार यूनिवर्सिटीज आती रहती हैं, हम भी वीडियोस बनाते हैं। दोस्तों मैं आपको बताऊं, अभी तो जो कोविड चल रहा है ना, 2020 गया, अभी 21 चल रहा है, मैं आपको आने वाले टाइम में दो तीन महीने के अंदर अंदर मैं बता रहा हूं आपको कम से कम ऐसी सात आठ नई यूनिवर्सिटीज़ का नाम आ जाएगा जो कि अब शुरू से बैकडेट का काम शुरू कर देंगी। क्यों दोस्तों? ये तो ऐसा है कि यूनिवर्सिटीज़ को एक अप्रूवल मिल गया यूजीसी का, UNIVERSITY बन गई, अब वो क्या करती है किसी को कोई मतलब नहीं, क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ को जो छोटे-छोटे कोर्सेज, जो काउंसिल से लिंक कोर्सेज नहीं होते हैं, जैसे कि आपका B A, B Com, M A, M Com, B C A, M C A, ये कुछ कोर्स और भी बहुत सारे कोर्सेज हैं। इन कोर्सेज की कहीं भी किसी भी तरह से लिस्ट भेजने की जरूरत नहीं होती है किसी भी UNIVERSITY को। ये तो भांडा फूटता है जब कोई इन्वेस्टिगेशन शुरू होती है, तब पता चलता है कि उसने कितने कोर्सेज कर दिए, कितने स्टूडेंट्स को निकाल दी, कितनी अब तक डिग्रियां अवार्ड कर दी। लाखों में नाम आता है फिर तो डिग्रीज का। होता क्या है और हमारे देश की विडंबना भी क्या है जुडिशियल सिस्टम का, कि जब ये ट्रायल चलता है चार पाँच छः साल के बाद पता चलता है कि वो फैसला UNIVERSITY के फेवर में आ जाता है और UNIVERSITY दोबारा चलनी शुरू कर देती है। दोस्तों है क्या चीज़ कि हमारा जुडिशरी सिस्टम ऐसा है कि हमारे कानून की व्यवस्था ऐसी है जहां पर एविडेंस चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा एविडेंस दिखाने पड़ते हैं, इसलिए पुलिस बार बार जो तफ्तीश करती है बहुत लंबी लंबी करती है, बहुत से लोगों को सरकारी गवाह बनाती है, आप गवाही दीजिए, क्योंकि जल्दी से वो प्रूफ नहीं हो पाता है कोर्ट में और यूनिवर्सिटीज़ बच भी जाती हैं। ये तो बहुत बात की बात है, पर मैं पहले आता हूँ दोस्तों, यूनिवर्सिटीज़ करती हैं बैकडेट, पैसे लेकर डिग्रियाँ बेचती हैं, इसमें कोई छुपी हुई बात नहीं, दोहराए नहीं। जितने भी हमारे लोग हमारी वीडियोज़ को देखते हैं, काफ़ी आप में से स्टूडेंट्स हैं जो हमसे इन बातों पर डिस्कस भी करते हैं। और पिछली जो हमने वीडियो में बताई थी एक चीज़ कि सभी लोग जो ये ले लेते हैं जो डिग्री, यहाँ पर आप अपने आप को एजुकेटेड बनाइए, क्वालिफाइड मत बनाइए। वहां हमसे कमेंट बताया, कमेंट किया हमसे एक हमारे सब्सक्राइबर ने, उसने बोला कि सर हम क्या करें, मजबूरी है। मजबूरी यही है कि हमें जॉब चाहिए, जॉब के लिए उसको बीसीए चाहिए या एमबीए चाहिए या बीकॉम चाहिए, वो मेरे पास है नहीं, स्किल तो है, मतलब नॉलेज है, मतलब मैं एक्सपीरियंसड हूं, बट मेरे पास डिग्री नहीं है, जिसकी वजह से जॉब नहीं मिलेगी, तो मेरे लिए मजबूरी बन जाती है। और इसी मजबूरी का ये फायदा उठाते हैं या क्या करते हैं यूनिवर्सिटीज़ वाले, आपको डिग्री दे देते हैं और वक्त आने पर आपका साथ छोड़ देते हैं, आपको बीच मझधार में छोड़कर निकल जाते हैं। और कई तो ऐसी यूनिवर्सिटीज़ भी हैं जिनको जब पैसे की ज़रूरत थी बैकडेट डिग्रियां बांटी और जैसे ही मजबूरी खत्म हुई, जैसे पैसा इनके पास कवर हो गया, सीधा हाथ खड़े कर दिया कि हमने डिग्री अवार्ड ही नहीं करी। ऐसी तीन चार यूनिवर्सिटीज़ के नाम तो अब तक हमारे पास आ चुके हैं जिन्होंने ये शुरू कर दिया है पिछले तीन चार महीने के अंदर कि हम कोई भी verification नहीं देंगे, चाहे कैसे भी verification मांग लो, चाहे third party ही मांग लो आप, वो verification नहीं देंगे। और मैं अक्सर अपनी वीडियो में बोलता भी हूं आपको कि आप लोगों को गवर्नमेंट जॉब के सपने नहीं लेने चाहिए इन बैकडेट की डिग्री को लेकर। अगर आप लेते हो तो आप गलत हो, UNIVERSITY तो है ही गलत, बट आप भी उसके अंदर गलत हो। और इसीलिए शायद हम बोलते हैं कि अपने डॉक्यूमेंट्स को आप जरूर वेरीफाई करा लें। अगर वेरीफाई नहीं कराओगे तो आपके साथ बहुत बड़ी परेशानी हो सकती है, बहुत बड़ी समस्या आपके साथ फ्यूचर में ज़रूर हो सकती है। दोस्तों आप में से किसी ने भी अगर बैकडेट डिग्री ली है या कोई प्लानिंग कर रहा है, प्लानिंग कर रहा है तो बिल्कुल मत लेना। मेरी स्ट्रिक्टली एडवाइस है आप सभी को, बिल्कुल मत लेना, क्योंकि हम हमेशा हितैषी हैं, हम हमेशा वेल विशर हैं सभी स्टूडेंट्स के लिए, स्टूडेंट्स की फाइट करते आए हैं, हमेशा लड़ाई करते हैं उन चीज़ के लिए, यूनिवर्सिटीज़ से, कॉलेजेस से, आपके फेवर के लिए ही हमेशा खड़े होते हैं। बट आप ही गलत करेंगे तो हम भी शायद आपकी मदद बिल्कुल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जब ये मामला कोर्ट तक पहुंचता है या थाने पुलिस तक पहुंचता है तो वहां एविडेंस चाहिए होते हैं, वो आपके पास होते नहीं है, यूनिवर्सिटी साफ निकल जाती है, फंस जाते हो आप लोग। तो बेहतर है बैकडेट के चक्कर में ही आप बिल्कुल ना पड़ें। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं जो कुछ आपको बताने की कोशिश की हमने Back Date Degree के बारे में आपको समझ आया होगा। फिर भी कोई किसी तरह के डाउट्स या क्वेश्चन से कमेंट बॉक्स में बताएं। बार बार आपको बोल रहा हूं, बड़ी समस्या है, प्रॉब्लम है, हम आपके साथ खड़े हैं। कॉलेज जाना हो, यूनिवर्सिटी जाना हो, हम जाएंगे, आपकी मदद जरूर करेंगे। बट छोटी छोटी चीज़ों के लिए आप हमें कमेंट कीजिए, हम रिप्लाई कर देंगे, वही उसका आंसर होता है, उसको ही सॉल्यूशन आप करोगे, उन चीज़ों फॉलो करोगे, आप अपने प्रॉब्लम से ज़रूर निकल जाओगे। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आज का हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो आज का वीडियो, हमारा चैनल अभी सब्सक्राइब कर दें, साथ में लगा बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि इसी तरह के Educational videos आप तक पहुंच सके सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त, धन्यवाद हमारे वीडियो के साथ बने रहने के लिए।